This is hundred percent Cristiano Ronaldo recipe game. और तुमको लगेगा कि इसलिए क्योंकि यहाँ पर ronaldo ने एक एक टीम को हारते हुए बचाते हुए यहाँ पर गेम को क्लच किया है, लेकिन एक्चुअली में मेरे को लगता है कि यहाँ पर जिस तरीके से जब भी Cristiano Ronaldo एक हेडलाइन बनाता है, एक रिकॉर्ड बनाता है और एक ऐसा रिकॉर्ड बनाता है कि यहाँ पर डेफिनेटली सब थोड़े से भौचक्के तो हो जाते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आती है एक वेव, एक ऐसी वेव जो कि ronaldo के उस रिकॉर्ड को जितना डिमीन कर सके उतना करते हैं। और इसलिए ronaldo वापस से एक वो चीज करके दिखा देता है जो कि ना ही इस portugal में कोई कर सकता है, और 85% से ज्यादा प्लेयर अपने प्राइम में भी ये चीज नहीं कर सकते जो कि ronaldo एट 39 करता है। ये कंटेक्स्ट गोटेड कंटेक्स्ट है भाई। आज यहाँ पर portugal का गेम देखने के लिए मैं भी काफी एक्साइटेड था, और पर्टिकुलरली तब ज्यादा एक्साइटेड था जब ronaldo को स्क्वाड से नहीं बस स्टार्टिंग 11 से बाहर किया गया। अब देखो, इससे मेरे को ये तो पता था कि इसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, लेकिन ये कैची इसलिए होने वाला था क्योंकि मेरे को ये देखना था कि ronaldo को डेफिनेटली अगर portugal हारती है तो गेम में लेके आया जाएगा, और ronaldo के रिगार्डिंग एक एंटी नैरेटिव बिठाया जाता है कि जब भी ronaldo नहीं खेलता, अगर टीम जीत जाती है तो हु नीड्स ronaldo, अगर टीम हार जाती है तो ronaldo आके भी क्या कर लेता। ऐसे में यहाँ पर मेरे को ये लग रहा था कि जब scotland ने पहले पांच मिनट में ही गोल मार दिया और मैं ये समझ चुका था कि ronaldo का आना बिल्कुल तय है। ऐसे में I just wanted to see, not as a Ronaldo fan boy but actually मैं as a football fan boy, कि यहाँ पर ये portugal की टीम को किस तरीके से बिठाया गया है, खिलाया जाएगा और ronaldo के आने के बाद यहाँ पर क्या चांसेस क्रिएट किए जाएंगे। पहले हाफ की बात करते हैं। देखो, portugal ने अपनी चुतियाबंदी तो छोड़ी नहीं और यहाँ पर पहले पांच मिनट में गोल भी खा लिया, लेकिन उसके बाद यहाँ पर scotland ने ज्यादा कुछ किया भी नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली वो जो करने की कोशिश कर रहे थे वो था कि वो अपनी लीड पे हैंग ऑन करने वाले हैं। राफेल लियाओ ने मेरे को लगता है कि पूरा बॉस किया पहला हाफ। ऑफ कोर्स यहाँ पे कुछ लेजी टचेस आए थे, लेकिन वो पूरी थ्रू आउट portugal की टीम से लेजी टचेस आए थे। लेकिन अल्टीमेटली आप कह सकते हो कि मोटे मोटे तौर पे समराइज अगर आपको करना हो तो राफेल लियाओ बहुत बेहतरीन खेला। डिएगो जोटा की तरफ से भी हमको अच्छा देखने को मिला। ब्रूनो फर्नांडिस भी एब्सोल्युटली यहाँ पर आप कह सकते हो कि एफर्ट के मामले में हंड्रेड परसेंट दे रहा था। उसके साथ ही अगर हम पेड्रो नेटो की बात करें या फिर मेरे को लगता है कि थोड़ा जो मिक्स्ड गेम गया था वो एंटोनियो सिल्वा का गया था, because at times he looks like a boss, he looks like a bossy character जिसको आप हिला नहीं सकते, बट एट टाइम्स उसका जो, उसकी जो डिसीजन मेकिंग है या फिर उसका जो गेम खेलने का तरीका है वो थोड़ा रिस्क ओरिएंटेड होता है। और यहां पर मेरे को लगता है कि अगर पहले हाफ में कहां ronaldo को मिस किया गया तो ये उससे बढ़िया तो ये कहो कि कहां नहीं मिस किया गया। अगर चांस क्रिएशन की बात करें, तीन हेडर, तीन हेडर, ronaldo को एक हेडर मिला था और वो बस ऑलमोस्ट गोल लाइन टेक्नोलॉजी के चलते यहाँ पर गोल नहीं हुआ, और यहाँ पर वो बस आप कह सकते हो कि जरा सा रह गया, नहीं तो वो गोल हो जाता। बट ronaldo डिसबैलेंस होते हुए भी at the age of 39 जिस तरीके से हेडर लेता है, जो उसकी टेक्निक है हेडर लेने की, फ़र्स्ट हाफ़ में तीन हेडर लिए गए, जाओ पलिनिया की तरफ़ से लिया गया, एंटोनियो सिल्वा की तरफ़ से लिया गया, और यहाँ पर एक और हेडर था, और तीनों यहाँ पर उन्होंने चांस गवा दिया। बट आई थिंक पॉइंट ये नहीं है कि यहाँ पर हेडर के चांस के बाद ये पॉइंट ये है कि जिस तरीके की चांस portugal क्रिएट कर रही थी, ronaldo at a focal point यहाँ पर बहुत बड़ा रोल निभा सकता था और ये उसने किया भी। आई थिंक यहाँ पर लोग इस चीज को भूल जाते हैं कि Cristiano Ronaldo, ये जब ये जो एंटी नैरेटिव है ना कि Cristiano Ronaldo इस portugal की टीम को बिल्कुल होल्ड किया हुआ है, आज तो ronaldo पहले हाफ में था भी नहीं, और मैं कह रहा हूं कि कोई भी जो इस गेम को एक्चुअली में उस नजरिए से देखता है कि उस पर बात करे, उस पर अपने ओपिनियन दे, आई थिंक वो इस चीज को मानेगा कि portugal ने पहला 45 मिनट जो खेला, अबे ये ronaldo लेवल का ही गेम है, ये ronaldo का ही गेम मांग रहा है, ये ronaldo को ही मांग रहे हैं। जब सेकेंड हाफ में Cristiano Ronaldo आया, मेरे को लगता है कि आई थिंक ये चीज़ मैं पिछले वाले गेम के रिव्यू में बोलना भूल गया, और आई थिंक आज एक बार फिर से Cristiano Ronaldo ने इस चीज़ को प्रूव किया। There are one like there are certain things, लेकिन एक बुरी चीज़ मेरे को अभी भी लगती है। आई थिंक Cristiano Ronaldo का एक चीज़ थोड़ा सा अटपटा लगता है, और वो ये कि जब वो बॉल मांगता है ड्रॉप करके, आई थिंक Cristiano Ronaldo ने पर्सनल लेवल आज आप कितने ही पासिंग की हम उसकी तारीफ करने वाले हैं, उसके असिस्ट की भी ऑलमोस्ट जो जाओ फेलिक्स ने मिस कर दिया या फिर उसके क्रिएटिविटी की, लेकिन इसको साइड कर दो ना, ronaldo जब भी बॉल मांगता है उससे एक्चुअली में होता नहीं है। इससे सबसे बड़ा नुकसान का तुम लोग कहोगे कि ये होता है कि जो मोमेंटम है, जो स्पीड है अटैक की, वो रुक जाती है। लेकिन इससे बड़ा भी एक नुकसान होता है, और वो ये है कि ronaldo वापस से पेनल्टी बॉक्स में जहां पर उसका सबसे बड़ा यूज है वहां तक पहुंचने में और टाइम लेने वाला है। इसका मतलब portugal को बॉल और ज्यादा घुमानी पड़ेगी। एंड आई थिंक ये चीज चाहे कितना बड़ा से बड़ा गेम हो या फिर कितना छोटा से छोटा गेम हो, ronaldo इसको करता भी है। एंड आई थिंक इसका पॉइंट, इसका बेनिफिट अभी तक मेरे को समझ में यहाँ पर नहीं आया है। दूसरी चीज मेरे को ये भी लगता है कि ronaldo जब भी ऐसे ड्रॉप करके बॉल मांगता है ना, एक साइकोलॉजिकल प्रेशर टीममेट्स पे क्रिएट होता है कि they have to give to Cristiano Ronaldo. अगर ronaldo को वो सक्सेसफुली पास करते हैं देन ronaldo उसको रिसाइकल करता है, which is again you you like आप वापस से उसी पॉइंट पे आ रहे हो जहां से स्टार्ट कर रहे हो। लेकिन अगर वो उस चीज को नहीं करते देन portugal काफी ज्यादा, मतलब काफी ही ज्यादा वल्नरेबल होती है यहाँ पर काउंटर अटैक की। बट आज ronaldo की पासिंग की बात करें या फिर बात करें ronaldo की पासिंग जो कि उन्होंने पिछले मैच में करी थी, एब्सोल्युटली ब्रिलियंट, क्रोएशिया के अगेंस्ट भी और आज यहाँ पर scotland के अगेंस्ट भी ronaldo की पासिंग, वो जाओ फिलिक्स वाला फ्लिक, उसके अलावा यहाँ पर जो पासिंग थी, उसके अलावा जो जिस तरीके से वो यहाँ पर चांसेस क्रिएट कर रहा था, यहाँ पर मोमेंटम को बरकरार रख रहा था, अपनी पोजीशन को मेंटेन कर रहा था, एब्सोल्युटली गोटेड। जितने चांसेस यहाँ पर क्रोएशिया के अगेंस्ट ने क्रिएट नहीं करे, बट ऑफकोर्स उसी लेवल पे था। एंड आई थिंक ronaldo की passing at the age of 39 बहुत अंडररेटेड जा रही है। आई थिंक यहाँ पर ऑफकोर्स जो पूरा फैन बेस है या फिर जो पूरा फुटबॉल क्रिटिक्स का पूरा कम्युनिटी है, बहुत ज्यादा फोकस रहता है कि ronaldo किस चीज, या तो उस पर रहता है कि ronaldo किस चीज़ में बिल्कुल ही अभी भी like world class goated level पे खेलता है, या फिर पूरा तरीके से फोकस रहता है जहाँ पर ronaldo का सबसे बड़ा डिग्रेड हुआ है। डेफिनेटली उसका पेस है, एक्सेलरेशन है, थोड़ा सा आप उसका बैलेंस भी कह सकते हो, या फिर आप थोड़ा सा आप उसका कह सकते हो कि उसकी जो फ्री किक टेक्निक है, लेकिन इसके बीच में भी ग्रे एरिया है, आई थिंक उसकी पासिंग रेंज वहाँ पे लाई करती है। portugal का अगर ये गेम में बात करूँ, आई थिंक यहाँ पर without Cristiano Ronaldo they can not operate. I am not talking about they should और they should not, that's a whole totally different episode. लेकिन अभी के तौर पे तो नहीं कर सकते। इट्स अ लाइक ronaldo का अगर आप गोल देखोगे बहुत सिंपल दिखेगा, बट अगर कोई और स्ट्राइकर होता तो वो यहाँ पर उसको अटेम्प्ट ही नहीं मारता, क्योंकि उसको ये लगता कि डेफिनेटली यहाँ पर जो पहला बंदा है, I think it was Diogo Jota, वो उसको मार देगा, बट डियोगो जोटा ने मिस किया। एंड Cristiano Ronaldo का इंस्टिंक्ट ही ऐसा है कि he will go for it. और यहाँ पर और आई थिंक ronaldo ने आज बहुत अनलकी भी रहा, ही try too much for one goal and ultimately it pays off. इस मेंटालिटी का, इस स्किल का, इस एबिलिटी का है ही नहीं। लेकिन ये बात करते हैं यहाँ पर भाई spain के lamine yamal की। सबसे बड़ी तो अभी आप सोशल मीडिया पे जाओगे तो आपको बार्सिलोना इस समय बिल्कुल नाचते हुए दिखेंगे, क्योंकि ऑफकोर्स इंटरनेशनल ब्रेक यहाँ पर अब खत्म हो चुका है और यहाँ पर बार्सिलोना के प्लेयर्स वापसी कर चुके हैं without any injury. Particularly Pedri के लिए तो भाई बिल्कुल शहनाइयाँ बज रही हैं। spain का ये मैच spain मोमेंटम जरा सा भी मिस नहीं करी है यहाँ पर यूरोपियन चैंपियनशिप के बाद, और स्विट्जरलैंड को ऑफकोर्स स्विट्जरलैंड टेक्निकल लेवल पे जितनी इलीट ना हो लेकिन फिजिकल लेवल पे काफी ज्यादा इलीट है। और मेरे को lamine yamal ना, मतलब आई थिंक अब मैं शौक नहीं हूँ। पिछले 19 गेमों की बात करें तो ऑब्वियसली उसके यहाँ पर 15-16 गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। लास्ट टाइम उसने कब यहाँ पर 7 या 7.5 के नीचे की कोई रेटिंग दी थी, पता नहीं कौन सा गेम था जहाँ पर उसने एक्चुअली में या असिस्ट ना किया हो या फिर कोई गोल ना मारा हो। एंड आई थिंक जब 20-21 गेम होता है, ऑफ कोर्स जो एक, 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 एक खत, एक बादल मंडराता है खतरे का कि वन season वंडर वाला, एक बादल जो खतरे का मंडराता है कि अगर एक लॉन्ग टर्म इंजरी होगी तो क्या होगा, ये, ये खतरा रहेगा। लेकिन आई थिंक जो बहुत सारे बादल छट चुके हैं, जिसको खुद lamine yamal ने यहाँ पर तोड़ दिया है, वो है कंसिस्टेंसी। और आई थिंक ये कंसिस्टेंसी की बात करें, वो मैच्योरिटी जो गेम में आ रही है, वो टेक्निकल प्रोवेस की बात करें, वो एक खूबसूरती की बात करें, नज़ाकत की बात करें, वो आई थिंक lamine yamal के गेम में आपको दिखती है, चाहे उसकी पासिंग रेंज की बात करें, चाहे उसके यहाँ पर लाइक असिस्ट करने की एबिलिटी की बात करें, या फिर उसकी खुद की शूटिंग की बात करें। आई थिंक इन सारे एरियाज में ऐसा लगता नहीं है उसके गेम को देख के कि lamine yamal एक वन साइडेड गेम प्लेयर बन रहा है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर आप जैसे, लाइक किसी भी एक एक्स वाई जेड प्लेयर की बात करो तो कोई ड्रिबलिंग में ही बहुत बेहतरीन है, कोई यहाँ पर टाइट स्पेसेस में बहुत बेहतरीन है, क्रॉसिंग में कोई बेहतरीन है, कोई यहाँ पर शूटिंग एबिलिटीज में बेहतरीन है। lamine yamal धीरे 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 बहुत अच्छी तरीके से डेवलपमेंट कर रहा है हर एक एरिया में। चाहे आप उसके ड्रिबलिंग की बात करो, चाहे आप उसके काउंटर अटैक की बात करो, चाहे आप उसके लो ब्लॉक को तोड़ने की बात करो, चाहे आप उसके यहाँ पर शूटिंग एबिलिटी की बात करो, चाहे आप उसके क्रॉसिंग की बात करो, या फिर आप उसके पोजीशन मेंटेन की बात करो and it is absolutely brilliant thing मतलब I think Lamine Yamal एक बहुत बढ़िया शाउट है इस सीजन का one of the best player का कंटेंडर बनने के लिए, और इसमें कोई डाउट नहीं है। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम बात करें पेड्री की एब्सोल्युटली जितना भी खेला, बढ़िया खेला। ऑफकोर्स उसको सब्सटीट्यूट कर दिया गया। ऑफकोर्स रियल मैड्रिड के जोसेलू का भी यहाँ पर गोल आ गया thanks to Lamine Yamal Ferran Torres ने भी एक अच्छा खासा रोल निभाया। लेकिन आज के इस एपिसोड में तो भाई Lamine Yamal and Cristiano Ronaldo ने इस एपिसोड का दिल जीत लिया।